है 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 आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे कि आप सब का सब का स्वागत है मैं विकास और बचो हम क्लास 11 का मैट कर रहे हैं चैप्टर आप जैसा की आपको पता है sequence & series chapter के कुछ questions कर रहे हैं उसी चैप्टर को continue कर रहे हैं उमीद करता हूं बचो कि आप सिटान पूर्वक कर रहे हैं चीजें आपको समझ में आ रहे हैं कहीं पे कोई डाउट लगता है तो आप सेशन के स्टार्टिंग में ही पूछ लिया करें और उसी के साथ स्टुडेंट्स हम स्टार्ट करते हैं अपने आज के क्वेश्चन्स चलते हैं स्मार्ट पूर्ट तो क्वेश्चन आपको होंवक के लिए गिया था चलते हैं क्वेश्चन पर देखें मैंने आपको इस क्वेश्चन से रिलेटेड बेसिक चीजें यहां पर बताई थी ठीक है बेसिक चीजें कि कैसे इसको सॉल्व करना है कैसे अपरोच करना है क्या-क्या आप यहां पर मान सक किया तरीक आपका लगेगा उमीद करता हूँ आपने इसको सॉल्ठ किया होगा चल जय विश आपको large mesa समय देता हूँ जल्दी से इसका आंसर मुझे बता दीजिये उसके बाद हम इसको साथ में Solve करने वाले जल्दी से आंसर बताइए सका तो बचो देखिए अब साथ साथ चेक करते जाएए जिसका आंसर आ गया है वो और जिसका नहीं आया है वो देखेंगे कि कैसे यहां पे हम इसको सॉल्व करें तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा तो आपको 18 टर्म की रेशो बतानी है उसके लिए हमें क्या कर चाहिए जो दो सीरीज है ठीक है टू अर्थमेटिक प्रोग्रेशन अपी है उनका कुछ ए भी होगा मतलब फर्स टर्म भी होगी और कॉमन डिफरेंस भी होगा तो हम यहां पर क्या कर सकते हैं लेट ए एंड ए कैपिटल ए मैंने एक की फर्स टर्म मान ली एंड स्मॉल ए मैंने तूसरे की फर्स टर्म मान ली है दूसरे पी की एंड कैपिटल दी पहले पी की और स्मॉल दी दूसरे पी की मैंने कमन डिफरेंस मान लिया है दीदर फर्स टर्म कि लिए थार्स ट आंड सपेतल D लिए एन दुसेकंड एपी रिस्पेक्टिव ले देखे हमने क्या किया है हमने दो एपी है हमारे पास पहला और दूसरा तो पहला एपी का एपी और डी हमने क्या माल दिया अब हमें करना है अकोर्डिंग टू कंडिशन ठीक है अकोर्डिंग तू जो गिवन कंडिशन है उसके अकोर्डिंग हम क्वेशन को आगे प्रोचीड करेंगे क्या है देखे जो दिया है मैं वही लिखूँगा यहां पर कुछ अलग नहीं लिखने वाला मैं तो इसी लिए ध्यांसे देखने हां पर यही दिया है सम of N terms of first AP सम of N terms of first AP अपॉन सम ओफ एंट तर्म्स ओफ सैकेंड एपी मतलब भाई पहले जो एपी है उसके एंट तर्म्स का योग्ट अपॉन दूसरे AP के एंट टर्म्स का योग्ट मतलब यह रेश्यो है एक तरफ से एक तरह से रेश्यो है जो कि आपको दी हुई है कितनी दी हुई है फाइफ एन प्लस पॉर बाई नाइन एन प्लस पॉर तो यहां तक जो है वो जो क्वेश्चन में है वही लिखा है मैंने बस यह चीज लेट की है मैंने capital A, small A, capital D, small D, ठीक है, यह मान लिया है मैंने, इसके आगे से हम solution स्टार्ट करेंगे, यहां तक note down कीजिए पहले आगे अब हमें पता है sum of N terms, मतलब S N होता है, S N का क्या formula है? आपको पता होना चाहिए कि भई, S N, sum of N terms का formula क्या होगा? N by 2 into 2A, अब पहले 2A क्या है? A जो first term है भई है, और first AP में first term है capital A, 2A plus N minus 1 into capital D by N by 2 upon 2A plus N minus 1 into D, यही है, इक्वल टू क्या है? 5N, 5N plus 4 by 9N plus 6, यही है, 5N plus 4 upon 9N plus 6, इसको आगे हम solve करेंगे, उससे पहले एक चीज़ देख लिजिए, N by 2 numerator denominator में है, इसको हम काट सकते हैं, cancel out को जाएगे, उसके बाद, उसके बाद यह as it is रह जाएगा, तो हम क्या करेंगे? पर 2 यहां से common निकाल लिजिए, यह तो देखिए, यहां पर कट गया है, अब 2 A plus N minus 1 into D है, तो 2 यहां से common निकाल लेंगे, क्या जाएगा? यह A plus N minus 1 by 2 into D, यह रह जाएगा? सेम चीज़ numerator, denominator में भी सेम चीज़ करेंगे, तो A plus N minus 1 upon 2 into D is equal to 5N plus 4 by 9N plus 6, यह यहां से काट जाता है, अब देखिए, हमें कौन सी टर्म चीए, 18 टर्म चीए, क्या चीए, 18 टर्म चीए, 18 टर्म चीए, तो मुझे बताइए, कि 18 टर्म A 18 के लिए, क्या हम यह लिख सकते हैं, कि जो फर्स्ट टर्म है, पहली टर्म है, प्लस A 17, 17 लिज़, हम 17D लिख सकते हैं, 18 is equal to A plus 17D, तो यह क्या हो जाता है, यह हो जाता है, देखिए, यह A हो गया, A plus N minus 1 by 2, किसके equal रख सकते हैं, हम 17 के equal, और यह P हो गया, तो 18 टर्म के लिए निकालना है हमें, तो मतलब 18 टर्म के लिए यहाँ पर N minus 1 by 2, 17 के equal होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, तो हम यहाँ पर क्या कर देते हैं, यहीं पर लिख देते हैं, इसको प्रॉफ कर लिए, इसको हम फिर्स्ट एक्वेशन माल लेते हैं, for the 18th term, भई 18th term के लिए हम क्या कर सकते हैं, 18th term के लिए हमें पता है कि भई, A 18 is equal to A plus 17D होता है, ठीक है, A plus 17D होता है, तो हम यहाँ पर N minus 1 by 2 is equal to 17 दख सकते हैं, तो N minus 1 किसके बराबर आगर, 17 into 2, that is N minus 1 is equal to 34, and N is equal to 35, तो N की वैल्यू मेरी यहाँ पर 35 आई है, इस N की वैल्यू को मैं पहली एक्वेशन में डाल सकता हूँ, तो N की वैल्यू को हम पहले एक्वेशन में डाल के देखते हैं, क्या था, पहले यहाँ तक नोट आउन की में, तो बच्चों यह भी नोट डाउन कर लिया समने, अब देखिए, हमारे पास जो एक्वेशन 1 है, उसमें N की वैल्यू पुट करते हैं, यहाँ पर A है, A प्लस, N कितना है, 35 है, ठीक है, पहले मैं लिख देता हूँ इसमें, put value of N in equation first, A plus 35 minus 1 by 2 into D by A plus 35 minus 1 by 2 into D is equal to 5 into 35 plus 4, सॉल कीजिए अब थर्टी फाइफ माइनस वन बाई तू कितना आएगा थर्टी फोर बाई टू और कैंसल आउट करेंगे तो यह सेवनटीन आ जाएगा तो यहां से आपको क्या करना है लिख देना है सेवनटीन दी वाई ए प्लस सेवनटीन दी यही आ जाएगा एक्वल्स टू 5 इन्टू 35 कितना हो गया था इंटू 35 इंटू पांच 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 āटू 25 00 je中共 चाह घृओ बलाव अव्ल सभ्र मे नो इन्टू 25 नो पंशेब 95 चाली और चारहासिल नोतिया 274, 31, 315 प्लस 6 और यह आ जाएगा 179 बाइ 321 जिसको माल लेते हैं हम सेकेंड एक्वेशन अब एक चीज और ध्यान देना है आपको कि जो 18 टर्म है 18 टर्म ऑफ फर्स्ट एपी क्या है 18 टर्म ऑफ फर्स्ट एपी एंड एटीन टर्म ऑफ सेकेंड एपी क्या क्या है यह देखें फर्स्ट एपी की 18 टर्म तो है एप्लस 17 टी और सेकेंड एपी की है एप्लस 17 टी यहीं है इसको मैं अब एक्वेशन टू और एक्वेशन ट्री से मैं यह बोल सकता हूं कि 18 टर्म ऑफ फर्स्ट एपी है 179 और 18 टर्म सेकेंड एपी कि 321 ठीक है यह रेश्यो है ठीक है तो अब क्या करना है आगे इनका रेश्यो मैं लिख सकता हूं नोर्दाउन कीजिए पहले हां पर अब देखे हमारे पास फाइनली आंसर क्या आ गया 18 यहां से जो हमारे पास एक्वेशन है इक्वेशन सेकेंड ठीक है एं थर्ड एक्वेशन रड़ी अप्टेंड और थर्ड से हमें क्या मिलता है कि वह जो एटीन्थ टर्म ओफ फर्स्ट एपी अपोन एटीन्थ टर्म औफ सेकेंड एपी कि इसके एक्वल है 179 बाइ 321 यह मिलता है इसको लिख देते हैं एटीन्थ टर्म ओफ फर्स्ट एपी बाइटीन्थ टर्म ओफ सेकेंड इस इक्वल टू फंट हमें रिश्यो मिल गया है एक नहीं तस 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 रिश्यो ओफ ग ओफ ये टिन्थ वफ ये टिन्थ तर्म्वस ओफ औप तो एपी इस वन सेवंटीन नाइश्यो 321 एंड में यह आप आंसर लिख देंगे यहां पर हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन था बेसिक चीज़ें अगर आपको आती हैं तो आप कर सकते हैं नोडाउन कर लिए इसको एक और क्वेश्चन दिखेंगे सभी नोडाउन कीची क्वेश्चन को क्वेश्चन टर्ण ट्रण ट्रण संसी लिएत विए nerede इस नोडेव श्यवड से ऴ if the sum already the cambi K of N A P is equal to the sum of the first q terms then find the sum of the first p plus q terms question go no down कीजिए अच्छे से समझे कि क्या find out करने तो बच्छो सबने नोट डाउन कर लिया अब देखिए जैसे आपको एक होमवक मिलता ही एक तो आज का होमवक यह है मैं थोड़ा सा आपको हिंट देदेता हूं कि क्या पूछा गया है कैसे सॉल्व करना है तो यहां पर आपको समोफ फस्ट पी तर्म दे रखा है एस पी आपको गिवन है एक एक पी का वह किसके एक्वल है समोफ फस्ट पी टर्म औफ नफ इस इकल टू अफ फस्ट क्यू टर्म के यह दोनों क्या है एक वल है अब एसन का फोंबला सबको आता है समोफ एंट टर्म्स क्या होता है n by 2 into 2 a plus and minus 1 into d बस जहाँ जहाँ N है वहाँ वहाँ इस case में P रख देंगे इस case में Q रख देंगे ठीक है उसके बाद हमें क्या निकालना है S P प्लस Q तो आप इसली निकाल पाएंगे इस तरह से इस डारेक्शन में रख सोचेंगे तो इसको कर पाएंगे ठीक है तो यह आपको होमवक में करके रहाना है तो बचो यहां पर हमने questions किये हैं उमीद करता हूं कि questions अच्छे से आपको समझ में आ रहे हैं साथ में note-down भी कर रहे हैं और जो जो डाउट है वो आपके clear हो रहे हैं साथ-साथ तो बचो होमवक टेली चरूर करें इसी के साथ आज का session यहां पर हम end करते हैं thank you and have a nice day